प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम हिंदी को शुद्ध कैसे लिखें इसके बारे में जानेंगे। हिंदी के अगर आपको कुछ नियम पता हो जाएंगे तो आप लगभग 90% तक हिंदी शुद्ध लिख सकते हैं। हम आज इस वीडियो में एक नियम की बात करेंगे। वह नियम है शिरोरेखा कैसे लगाएं। आपको यह पता ही नहीं होगा शिरोरेखा क्या होता है। मैं बता देता हूँ। शिरोरेखा आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने लिखा है नियम। नियम में जो ये लाइन यहाँ से यहाँ तक है, इसे हम शिरोरेखा कहते हैं। परंतु इसके भी कुछ नियम होते हैं लगाने के लिए, उसे कैसे लगाएं हम इस वीडियो में शुरू करते हैं। देखिए, शिरोरेखा लगाने के नियम। मैं आपके सामने कुछ शब्द प्रस्तुत कर रहा हूँ। देखिए, मैंने यहाँ गलत का चिन्ह लगाया है और यहाँ सही का चिन्ह लगाया है, परंतु अधिक अधिक जबकि सेम लिखे हैं। गलत चिन्ह का अर्थ है कि इधर के जितने भी शब्द लिखे हैं वो गलत हैं और इधर के जितने भी शब्द लिखे हैं वो सही हैं। हम यह देखते हैं कि अधिक अधिक जबकि सेम लिखे हैं और ध्यान ध्यान भी वैसे ही लिखे हैं, भाग भाग भी वैसे ही लिखे हैं, परंतु यहाँ पर हमारी छोटी सी गलती होती है। ध्यान दीजिए, इसे ही कहते हैं शिरोरेखा लगाने के नियम। इस नियम में हमसे छोटी गलती हो जाती है, वह गलती हम देखते हैं। देखते हैं कि यह शिरोरेखा यहाँ से यहाँ तक जा रही है, तो ये शब्द हमने गलत माना। जबकि शिरोरेखा देखते हैं यहाँ कि यहाँ पर शिरोरेखा अ से लेकर इतनी गई और फिर ध का जो ये ध ऐसा है, इसको छोड़कर सीधा को को स्पर्श करती है। ध्यान दीजिए, शिरोरेखा ऐसा लगाया जाता है कि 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 जिसमें हमें जीरो जैसा आकार दिखे उस पर शिरोरेखा नहीं लगाते। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर ध था और जीरो जैसा आकार हमें दिख रहा है तो हमने यहाँ पर शिरोरेखा पूरी नहीं गुजारी। जबकि अ का भी वैसा ही हाल है, यह आधा जीरो के आकार का हमें प्रतीत होता है, इसलिए हमने यहाँ पर भी शिरोरेखा नहीं लगाई। यही होता है शिरोरेखा लगाने के नियम। जबकि यहाँ देखिए अ से लेकर के पूरा क तक शिरोरेखा जा रही है, इसी कारण यह वाला यह वाला अधिक गलत है और ये सही है। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी देखिए, यहाँ हमें जीरो दिख रहा है तो हमने शिरोरेखा केवल इतनी ही लगाई और ध्यान और यान में जो शब्द है इसको पूरा लगाया हमने। भाग में भी देखिए हमने जो जीरो का आकार था उसे छोड़ दिया और शिरोरेखा पूरी लेकर गई। वैसा वैसे ही हम यहाँ देखते हैं कि यहाँ पर जीरो आकार था परंतु शिरोरेखा हमने पूरी लगाई, इस कारण ये भाग गलत हुआ और ध्यान भी गलत हो जाएगा। आपको यह वीडियो पूरी तरह समझ आ चुकी होगी। Thank you, have a nice day. आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर अवश्य करें ताकि मैं आपको ऐसी ही कीमती वीडियो लाता रहूं।